विभाग में टकराव की स्थिती पैदा हो गई है और आवसी प्रिशिक्षन शिवर को लेकर जहांपर शिक्षकों ने विभाग के खिलाब विरोज जताकर प्रिशिक्षन को गैर आवसी करने के हाँ पर मांग की विभाग ने कड़ा रुक अपनाते हुए प्रिशिक्षन शिवर में नहीं भाग लेने वाले शिक्षकों पर कड़ी कारवाई करने के हाँ पर आदेश देते हुए उनकी वेतन कोटावती के भी यहाँ पर आदेश चारी कर दिये हैं एस बार भी एशिवर 15 मई से लेकर 15 जून डख चलेगा संग्ठन की डिमांड है कि जब मोडूल में जो ट्रेनिंग है उसमें रात में कोई मोडूल नहीं है आवास ये का तो शिक्षकों को क्यों रोका जा रहा है जो सुविधाएं दी जा रही है प्रिक्षिक्षन में वो बिल्कुल नाकाफी है यहां व्यवस्ताओं और इस्तर का सवाल है जिन प्रिक्षिक्षन इस्तलों पर शिक्षिकों को रोका जाएगा वहां पर कोई भी प्रिकार की इस्तरी व्यवस्ता ही नहीं है ना भोजन की समुझित व्यवस्ता है ना पेजल की ठंडे पेजल की व्यवस्ता होगी बीशन गर्मी एक का सामना टीचर्स को करना पड़ेगा जब तापमान पचास डिग्री सेल्सियस को क्रोस कर जाता है मही लास्ट और जून में उस समय ये प्रिश्क्षन होने होते हैं साथ ही साथ एक बड़ा मुद्दा है कि लगबग 80-90% टीचर्स जो थर्ड ग्रेड की हैं वो लेडी होती हैं और इतनी बड़ी संक्या में लेडी को वहाँ पर बात उनकी टोयट की बिना सुविधाओं के और वहाँ रात्वी काले इन विश्राम किया जाना पूरा दिन वो हुआ है